हादो नमस्कार जी कैसे हैं आप लोग उमिद करता हूँ बहुत बढ़िया होंगे और ये हमारा मॉडल सेट दूसरा आए जी बहर बोट कक्षा 10 अगर आप एक्जाम देना चाहते हैं मैट्रिक का एक्जाम है आपका तो आपके लिए मॉडल सेट बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है इसमें हम 48 को देखेंगे और हम उमीद करते हैं किसमें से कम से कम दो तीन को आपके एक्जाम में हूब हूब मिलेंगे तो 15-20 मिनिट का समय दे करके आप अगर दो नंबर ला सकते हैं तो इससे अच्छा और क्या हो सकता है तो आप इस वीडियो को पूरे अच्छे से देखें अपने दोस्तों में से जरूर करें अच्छा लगे तो और आप चैनल पर पहली बार है तो आप इसे सब्सक्राइब आप करके रखें ताकि आपकी फैयदे की वडियो जियां पर अप्लोड होती रहती हैं आप मेरे साथ भी मन ही मन जवाब देने का प्रियास करें और देखें आप कितना प्रश्न का जवाब दे सकते हैं लास्ट में आप से पूछेंगे कि आपने कितना सही किया जी ठीक है एसेस्टी में से पहले मैंने एक मोर्ल सेट जाड़ी किया था यह दूसरा हमारा आप देखोगे फ़से पहला कोशन है कि यूरोपीय सभ्यता का पालना किसे कहते हैं पर बच्छो मैंने पढ़ाया यूरोपीय सभ्यता का जो पालना है वो युनान को कहा जाता है बहुत कि के समय किस शासनक किस जार का सासक था यहां पर किस नहीं होगा कौन जार का सासक कौन था पहले बच्छो नेकोलस डुट्या याद कीजिए निकोलस डुट्या मैंने पढ़ाया था आपको अगला कोशन क्या आता है कि वियतनाम में रहने वाले जो फ्रांसीसी नागडिक जो भी फ्रांसीसी लोग आकर कि वियतनाम में रह रहे थे, उसको क्या नाम दिया गया था, कहते हैं कि वियतनाम में रहने वाले फ्रांसीसीों को क्या कहते थे, तो बच्चो कोलोन कहते थे, option number आपका C सही हो जाएगा, ठेक है न, कोलोन कहते थे, अगला question number 4 आता है, कि किस ख गोडवाना समू के कोईले का अंधिरमान हुआ था, ठेक है न, गोडवाना समू के कोईले का अंधिरमान, बड़ा confusing question है, कहीं आपको 20 लाक मिलेगा, कहीं 20 करोड मिलेगा, ठेक है न, तो फिलाल अभी मैं कहता हूँ, 20 करोड वर्स पहले हुआ था, ठेक है न, चलो, अगर में आप लोगो कुछ संदय होते गवार में बुक देखूंगा, बड़ी आसे तो फिर कड़ा दो, मेरे खाल से 20 करोड ही होना चाहिए, next question number 6 आता है, कि भारत में किस प्रकार की क्रीशी की प्रधानता है, बच्छो भारत में जितने भी लोग क्रीशी मतलब खेती करते हैं, कुछ ना कोई ऐसे नहीं है कि मतलब बहुत जादा बिजनसमेन है, बहुत जादा खेती से कुछ हो जाता है, ऐसा कोई बड़ा बात नहीं है, भारत में जो लोग खेती करते हैं, वो सिर्फ अपना जीवन चलाने के लिए करते हैं, तो इसलिएम क्या सकते हैं कि भारत में ज सायदारी करना इसका सबसे बड़िया लाब ही होता है ऑप्शन के मध्ध में Spotify क gy improv by नगर निगम के और उसके जो मुख्य प्रसासक होते हैं उसे सबसे पहला होता है जीवन प्रत्यास्ता क्या है दूसरा मौलिक साक्षर्टा दर क्या है तो यह शभी होंगे मूलिक साधियन और नायरा में सब्देन का संबंद सब्सक्राइब प्रकृति और बच्चों को बहुत सरे बच्चे गलती में रूश का सामंत वार देते हैं बिल्कुल भी आपको गलती नहीं करना है, सामंत नहीं मारना है, रूश का सम्राठ होता है, ठीक है? अगले कोशन में चलते हैं, किस प्रकृति क्या था? तो प्रकृति क्या था, धार्मिक था, बहुत धर्म को मानते थे, तो उप्च्चन क्या होजाएगा आपका? D नमर होगा, क्रान्ति कारी और दूसरा धार्मिक भी था, ओगला कुश्ण है प्याये बच्चों १ारत में किलाफत अंदुलन की सुरवात कब में तो खिलाफत अंदुलन पता है आपको तुर्की के śult ζs Dave के समर्थन में खेंणा उनके खलीफा अपत को हंटा दिया गया अगला कोशन है पहला जूट मील कहा खुला था याद कर लीजिए या पढ़ेंगे या फिर नहीं पढ़ेंगी तो आप सही कर लोगी कोई दिक्कत है निसमें अगला कोशन है बच्चो पुंजी पती वर्ग के द्वारा किस वर्ग का शोशन हुआ देखो जिसके पास पुंज सित्किया सबका तो पुंजी पती वर्ग ने बच्चों सभी वर्गों का शोशन दिया था अगला कोशन आता है कि प्राचीन काल में किस अस्थल मार्ग से एसिया और यूरोप का व्यापार होता था अभी की बात नहीं हो रही है प्राचीन काल में तो प्राचीन काल में पह सब से पहले किस पुस्तक की छपाई कि बच्चों उन्होंने सबसे पहले बाईवल पोस्तक की छपाई की थी गूंटिंबर इनका फिये इनका झन्म जर्मनी में भू़ी अगला कोष्ण ने राष्ट पिता के नाम से किसे जाना जाता है बचो सबको पता है कि राष्ट पिता हम लोग किसे कहते हैं गांधी जी को कहते हैं तो option B हो जागा महात्मा गांधी अगला कोशन लिखा गया है कौन सा समाजिक वर्ग बुद्धी जी वी वर्ग के रूप में उभर कर आया ठीक है तो जो भी बुद्धी जी वी कौन से लोग क्या बन गए बुद्धी जी वर्ग बन गए तो option D आपका सही हो जाएगा अगला कोशन है बच्चो कि जब हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभिप्राय क्या होता है देखो जब भी हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं समाज में देखेंगे तो समाज हमारा बंटा हुआ है कुछ ऐसे कारे हैं जो इस्त्रिया नहीं कर सकती और कुछ ऐसे कारे जो पुरुष नहीं कर सकते हैं तो कहते हैं जी कि जब हम लैंगिक विभाजन की बात करते हैं तो हमारा अभिप्राय क्या होता है हमारा अभिप्राय होता है कि समाज द्वार अलग-अलः को अलोफ न चुछ नहीं कन संघ की विषिचता राजों का संघ भारत-राच्छियों 10 में बिषिचत कर राज़ियु लेकिन बच्चों इकहरी सासन विवस्था यह हमारी विशेश्था नहीं है आद मुझा झायती अलग हैं सब कुछ अलग अलग है तो आप्छन नमर आपका क्या होगा सी सही होगा अगला कोशन आता है कि इनमें से कौन सी एक बात लोक तंत्रिक विवस्थाओं के अनुरूप नहीं है, अगर हमारा देश एक लोक तंत्रिक विवस्थाओं के अनुरूप नहीं है, इसमें कौन सी ये सी बात है, जो उसके अनुरूप नहीं है, पहला option है बच्चों कानून के समक्षमान ता, ये अनुरूप है, सब लोग कान मुश्लीम लोक अल्प संख्या हैं तो ऐस नहीं है कि हमसा हिंदू मत्तव की हर शेत्र में हिंदू नेता ही जीत कराते मुस्लिम भाई भी जीतते हैं तो यह लोकतंतर में यह क्या है अनुरूप नहीं है अगला प्रसना आता है बच्छों कि भारत एक लोकतांत्रिक राज्य है सही बात है निमलेखित में से किसमें यह घोशन आए यह बात बच्छों है कहां पर लिखी हुए कि भारत एक लोकतांत्रिक राज्य है यह बात बूला गया है हमारे समिधान के प्रस्तावना में समिधा हमारा क्या प्रश्टावना में यह चीज़ लिखा हुआ है ठीक है नेक्स्ट हमारा कुशन क्या आता है किस ना किस लोक सभा चुनाओं के बाद महिलाओं की भागेदारी दस परतीशत से अधिक हो गई तो बच्चों पहले जो थे हमारा कितना है लोक्षभा में कूल सेटे हैं पांसो पैंतालिस है ना इसमें से जो महिलाएं हैं यानि कि जो सांसद हैं देश में महिलाओं के संख्या 10% से भी कम है यानि ज्यादा पूरूश है क्या सकते हैं लगभग 55 भी महिलाएं आपको नहीं मिलते थी पहले जो जाके लोक्षभा मतर की सीटों पर वो कारियरत हो तो यह पंदरवी लोक्षभा के बाद बच्चों 10% से आकरा बढ़ गया पंदरवी लोक्षभा याद रखना को गलत ने किसी बुक में 16-17 दिया रहेगा आपको पंदरवी याद रखना है अगला कोश पर जन सकति पार्टी यह हैं जंसक्ति पाड़ी से बुगरें-सकी裡 जनसे डूमें कर यह पीन है अगला कोशन हमते सामने आता है इपनाथल हमार कि लोग तंदर का पर तेद और लॉट तंद्र का प्रान होता हमने कई लास कुष्ण कराएं कि भारत में शंग एवम राज्यों के बीच आधिकारों का भीभाजन कितनी सूचियों में हुआ है बच्चो देखो हमारे जो सूचिया बनी है वो तीन बनी है एकम राज्यि अ सूचिय होगा संघ सुचय sound संग सूचिय है एकम भच्चों समratic सुचिया थार थे थे ना तो तीन सुचियां है अगला कोशन है नेमलेखित में से कौन लोक तंत्र में रंग भेद के विरोधी नहीं थे ठीक है ना इसमें से सारे व्यक्ति को देखेंगे तो लोक तंत्र में रंग भेद के विरोधी थे इसमें एक व्यक्ति नहीं थे वो हैं जेट गुडी ऑप्शन नमर डी जेट गुडी प्लाब यह कोशन आता है और बहुत आसाने ठीप का है याद होगा और इस का विकास मध्यिव दिद्न आपका 8 अगला कोशन है और भी भाजित विहार जब एक था में निमलेखित में से कौन एक मात्र नियोजीत नगर था बच्चो नियोजीत मतब क्या होता है कि कोचिंग सेंटर के लिए अलग जगह गैरेज के लिए अलग जगह दवाई खाना अलग जगह नियोजीत मतब एक अच्छे ढंग से जो बनाया गया था नगर वो कौन सा थ तो बच्चो उस समय एक ही जगर था जम सेथपूर अब जारकंड में अगला आता है पटना हवाई अड्डा का नाम क्या है तो आप सबको पता है कि पटना हवाई अड्डा का नाम है जय प्रकास अंतराष्ट हवाई पतन ऑप्शन नमबर एस ही होगा अगला कोशन है से रजू मार् कहते हैं ठीक है तो बिहारमें रजू मार् कहां पर बच्चो सबको मालू मैं राजगीड में कभार जै। तो हिमालय चेत्र में तो नहीं विलेगा उत्तर नए दंग्षन बिहार की पहाड़ी заг preparing स्टर किंaydky성 अब आपध् направ इसको देखना पड़र देखना रिख जयान आप लोग अपर देख लेतों इसका सटीक आइनसर क्या दिया है है ठीक है ना देखें बुक कारणान से अब कमेंट करें ठीक है अगला कूशन आता है कि कवर होता है तो बट्चो मैंने ट्रिक बताया बैग में डाल लेते हैं जो पटना का चिडियांगर उसका नाम है उसका नाम ए शंजय गान्थी जैविकर उद्ध्यान कहां पर यह नाकॉशन आता है निमलेखित में से कॉन सरकों का एक वर्ग नहीं है सरकों का वर्ग नहीं है बच्चो स्वर्णीम चतुरभुज राजमार ये तो सरक ही है चार जगों को जुड़ता है दिल्ली, कलकत्ता, चेन्नेई और मॉंबई अगला आता है बच्चों की एक्सप्रेस वे ये भी सरक है सिमान सरक है, ये भी सरक है तो पुरु प Precisum गलियारा ये सरकों का वर्ग नहीं है सरकों का एक वर्ग नहीं है बच्चों अगला कोशन आता है कि जिएसका रास्टी आधिक हो वह देस कहलाता है, एकनॉमिक्स कहलाता है बहुत बढ़िया कोशन है राष्ट य अधिक खूत वहदेष क्या कहलाता है विख्षित कहलाता है अफसें नम्र बी अगला कोशन है कि भारत के कि किस राज की प्रती व्यक्ति आ ए सबसे अधिक है बच्छो अपने पढ़ाएं कि सबसे अधिक राज है ना आए कहां के लोगों की है गोवा की सबसे अधीक है और सबसे कम पूछे तो बिहार की अला कोशन है कि निमलिखित में से कौन मुद्रा का कारे नहीं है बच्छों मुद्रा का कार्य क्या नहीं है तो विनिमय का माध्यम तो है मुल्य का मापक भी है मुल्य का शंचेन भी है पुछा गया कौन सा कार्य नहीं है तो उत्पादन मुद्रा धोड़ी करता है उत्पादन मुद्रा करता है नहीं इनसान करेगा अला कोशन लिखा है कि भारत का इसके अस्थापना कब हुई थी तो आप कहेंगे सर इसके अस्थापना हुई थी 1935 के अंदर इसके अस्थापना हुई थी अला कोशन है बच्चों की उर्जा का मुख्य सुरोत क्या है अगर हम देखें उर्जा के मुख्य सुरोत कौन-कौन से हैं तो आप्शन है बच्चों किसने खड़ीद लिया है तो बच्चों थम सब को कोका कोला ने खड़ीद लिया है कोका कोला ने अगला कोशन है निमलेखित में से किसे बाड से सबसे अधी घानी किसे होती है तो बच्चों सब को माड़ना सभी को बाड से सबसे अधी घानी होती है सभी को अगला कोशन लभर का टूट जाना ओप्शन नमर ए अगला कोशन है बच्चो आग से जलने की स्थिति में कि आफशकता है अग्ला कोशन लिखा गया है कि भुकंप केंदर के उर्धोहादर पिर्थवी पढ़ मैंने सिखा है ऩो पिर्थवी पढ़ इस्थित केंदर को क्या गेते हैं कोई केंदर जो पिर्थवी पर हो, कहते हैं नीचे है भुकम केंदर और उपर में पिर्थवी पर जो होता है, हम उसे कहते हैं अधी केंदर, क्या बोलते हैं अधी केंदर, option number B, I hope आप लोगों ने बहुत अच्छा किया होगा, और आपके scores बहुत अच्छे रहे होगे, मुझ अगर आप अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किये, तो जिल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजिए, आपके जितने भी friends हैं, सभी friends में इस वीडियो को जरूर सेयर कीजिए, जरूर जीए, तो पहली बात आप लाइक करना बच्छों, और दूसरी बात क्या, आपने सभी द पढ़ने से अच्छा है, एक अच्छी जगह से वो पढ़े, ताकि उनके questions एक्जाम में बने बच्छों, ऐसा नहीं कि कुछ भी पढ़ लेने से नहीं होता है, तो आप जरूर सेयर करें, और अगर आप हमारे अभी तक हमारे WhatsApp पर नहीं जुड़ें, पेड WhatsApp पर बच्छों, आप हमारा notes लेकर के घर बैठे अच्छे से पढ़ सकते हैं, बहुत बढ़िया से, बहुत सारे बच्छे जुड़के हजारों बच्छे पढ़ रहे हैं, आप भी पढ़ें, आपका number अच्छा है, हम ऐसा चाहते हैं, ठीक है ना, बलकि आप लोगों के कुछ प्रस्न है, तब तक के लिए आप हसते रहें, मुस्काते रहें, बढ़िया से, बढ़ते रहें, ठीक है ना, समय व्यस्ट मत कीजिए, क्योंकि आप एक्जाम बहुत कड़ी बचाएं, धन्यवाद आप से भी का जुड़ने के लिए, लबी प्यारे बच्छों